नमस्ते, मैं हूं Ravindra Gautam और आप देख रहे हैं Bluntly Speaking. paytm के ऊपर आरबीआई ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया 31 जनवरी को और उसके बाद से paytm के शेयर लगातार गिरते आ रहे थे। कल और आज में थोड़ी सी तेजी देखने को मिली है, रिकवरी हुई है, लेकिन 10-12% की रिकवरी है, कोई खास रिकवरी नहीं है। अब बहुत सारे लोगों के मन में सवाल यह है कि क्या 29 फरवरी के बाद paytm पूरी तरह से बंद हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, खत्म हो जाएगा या वापस उठ जाएगा, रिकवरी कर लेगा। 35 करोड़ खाता धारक हैं paytm के और 35 करोड़ खाता धारकों में से तकरीबन 30 या 31 करोड़ जो खाता धारक हैं वो इनएक्टिव हैं और तीन चार चार करोड़ जो खाता धारक हैं वही सिर्फ एक्टिव हैं। तो इन्हीं सभी विषयों के ऊपर कि उनकी भाई केवाईसी नहीं हुई, paytm के जो संस्थापक विजय शेखर जी हैं उन्होंने कहा कि भाई जो उनके एसोसिएट्स हैं ये उनके ऊपर उनके कारण कि उन्होंने केवाईसी नहीं की, इस वजह से समस्या आई। तो इन सब विषय पे हम सुभाष जी से बात करेंगे और समझेंगे कि आखिर paytm का क्या होने वाला है, paytm रहेगा, जो उसके सब्सक्राइबर्स हैं, यूजर्स हैं, उनका पैसा कितना सेफ है, फास्टैग चलेगा 29 फरवरी, फरवरी के बाद या बंद हो जाएगा, paytm जो बैंक अकाउंट उनका होता है सिर्फ वही चले, वही बंद हो रहा है या paytm wallet के ऊपर भी कुछ खतरा मंडरा रहा है, इन सब विषयों पे हम चर्चा करेंगे। सुभाष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, धन्यवाद रविंदर जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
सभी व्यूअर्स को भी धन्यवाद जो मेरे कमेंट्स को सुनते हैं।
जी। जी, जी। आपका भी जी, आपका भी धन्यवाद। आप आते हैं और कार्यक्रम में थोड़ा सा लोगों को ज्ञान देते हैं, बताते हैं। सुभाष जी, जो ये paytm के साथ हुआ है, ये थोड़ा सा इसको एक तो संक्षेप में पहले बताइए कि ये क्यों हुआ, इसके पीछे क्या कारण रहा?
हम्म, देखिए ऐसा है, ये जो <clears throat> paytm bank है ये forty nine percent one ninety seven communication limited, इसका 49% शेयर है, 51% vijay shekhar sharma का शेयर है इस कंपनी के अंदर।
जी, जी। ठीक है।
ये बैंक है, ये लोगों से डिपॉजिट भी लेती है, लैंड भी करती है और वैलेट सर्विसेज भी देती है, है नहीं? जैसे फास्टैग की सर्विसेज हो गई, कहें करंट अकाउंट खोल दिया, तो इस तरह की ये सर्विसेज देती है।
जी।
और एक है NCMC, national common mobility card, वो भी ये इशू करती है।
जी।
तो बेसिकली अभी इसका आरबीआई का इंस्पेक्शन हुआ था, तो देखा कि केवाईसी में इरेगुलरिटीज थी।
केवाईसी में किस तरह की इरेगुलरिटी थी? जैसे एक पैन है, उस पे हज़ार अकाउंट लिंक्ड है।
हम्म।
मान लो वॉलेट किसी ने इश्यू करवाया फास्टैग का या कोई भी वॉलेट और और वो ए, एक अकाउंट का एक पैन का अगेंस्ट दस एक हज़ार आदमी यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से तो इस तरह की इसमें मिसअप्रोप्रिएशन थी। डिटेल्स प्रॉपर नहीं थी केवाईसी की डिटेल्स। उसका कहना था कि जब कोविड आया था तो मैं तब है ना बहुत सारी डिटेल्स लेना मतलब गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट की हुई थी।
तो संभव संभव नहीं था। हम्म।
मैं बहुत सारी चीज़ों पे हाँ, उनका कहना इस तरह का है। बाकी <clears throat> कोई प्रॉपर जवाब नहीं है। <clears throat> तो इसमें ये बनता है कि आरबीआई ने इसको ये कहा है कि 29 फरवरी के बाद मतलब 29 फरवरी तक आप ये सब काम खत्म कर दो इस बैंक का। मींस कोई फर्दर टॉप अप नहीं कर सकते, कोई फर्दर क्रेडिट डिपॉजिट नहीं ले सकते, कोई नया क्रेडिट उसके बाद नहीं दे सकते। लेकिन जो एग्जिस्टिंग बैंक अकाउंट है वो पेमेंट अपना जितना यूज करना चाहे कर सकते हैं, बाद में भी उसको अलाउड होगा, अनलिमिटेड है, है ना?
जी। ओके।
लेकिन कोई
मतलब जो पैसा जमा है यूजर का वो सिक्योर है और वो पैसा उसको खर्च कर सकता है कोई भी यूजर।
नहीं, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड की बात नहीं हो रही। उसका उसका बैलेंस जो है वो बाद में पेमेंट करना चाहे कर सकता है। उसके पास यदि मान लो बहुत सारे विड्रॉल्स हो जाते हैं और कल को उसकी लायबिलिटी ज़्यादा है और उसके पास हार्ड कैश कम है, तो वो प्रॉब्लम हो सकती है।
खत्म, फंड्स नहीं है। जी।
दैट तो जो आदमी पहले निकाल लेगा उसको ये निश्चिंत हो गया, जो बाद में अपना डिपॉजिट को रखेगा तो उसका रिस्क है कि भी वो पेमेंट अवेलेबल है तो उसको मिल जाएगा, नहीं अवेलेबल है तो हो सकता है कंपनी उसको टाइम मांगे या कुछ भी है, मतलब दैट लेकिन
ओके। रिस्क है। मतलब जी सुभाष जी, तो इसका मत, इसका मतलब ये हुआ कि आरबीआई से पेमेंट करने पे कोई उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बट पेमेंट रिसीव करने में रिस्ट्रिक्शन है।
करेक्ट। पेमेंट कोई टॉप अप नहीं कर सकता फ्रेश। जैसे मान लो किसी को लोन देना है वो नहीं दे सकता कस्टमर को, वो उनतीस फरवरी के बाद नहीं दे सकता।
जी, और जी, और ये टॉप अप ओके, ओके, हम्म,
ठीक है, हम्म।
ठीक है।
तो
और जो वॉल, वॉलेट है, वॉलेट में हम टॉप अप कर सकते हैं या उसमें भी नहीं कर सकते?
29 फरवरी के बाद तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। उससे पहले कोई उससे पहले ही वैसे उसको रोका हुआ है, लेकिन लीगली टेक्निकली कोई आदमी आज भी उससे करवाए तो कर देगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
ओके। हम्म, हम्म, ओके।
लेकिन एडवाइजेबल यही है कि उसको फ्रेश ट्रांजैक्शंस के लिए उसको फ्रेश डिपॉज़िट, फ्रेश उसके लिए उसको रोका हुआ है।
वो रोका। सुभाष जी, जैसे आपने कहा कि एक पैन नंबर पे 1000 अकाउंट चल रहे थे, तो इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करिए, ये कैसे संभव हो पाया और 1000 अकाउंट कैसे, मतलब कि मतलब क्या paytm account को एक ही नंबर, एक ही पैन कार्ड के ऊपर क्या मतलब 1000 phone numbers, different different phone numbers के ऊपर वो paytm इंस्टॉल हो गया?
क्या है कि वेरीफाई नहीं करते थे पैन नंबर।
ओके,
सिस्टम नहीं था। प्रोसेस में पैन नंबर मान लो आपने किसी ने 100 अकाउंट खुलवाए एक पैन नंबर देके, तो उनके यहाँ अकाउंट खुल गए,
ओके,
है ना? तो अच्छा, जैसे मैं ये भी देखा है कि जो फ्रॉडस्टर है ना, जो जैसे पेनी ड्रॉप से पैसा ले लेते हैं हजारों, है नहीं, वो उस तरह के अकाउंट बहुत ऑलरेडी बहुत सीज पड़े हुए थे। तो वहां पर भी इनकी मॉनिटरिंग सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था कि ये बहुत सारे केसेस जो हैं जिनके अकाउंट एजेंसीज ने, गवर्नमेंट ने, ईडी ने, इनकम टैक्स ने वहां सीज कर रखे थे।
जी,
तो मैं जो लोग गलत आदमी जो अकाउंट खुलवा लेते हैं वो इसका मतलब वहां पे अकाउंट खोलना आसान था, इतनी चेकिंग नहीं हो रही थी।
ओके,
जबकि बैंक में कोई केवाईसी के अंदर आपके घर भी विजिट करते हैं, पैन नंबर भी चेक करते हैं, सारे डॉक्यूमेंट चेक होते हैं। तो इसका मतलब ये लकूना था वहां पे। तो जिनको अच्छा कुछ लिमिट्स में भी ज्यादा लिमिट्स दे दी है ना, वैलेट में जैसे मान लो प्री डेटेड प्री, तो वो वैलेट की एक लिमिट होती है, लेकिन वो करोड़ों का तक का इशू कर रखा था।
जी, हम्म, जी,
तो मनी लॉन्ड्रिंग का भी खतरा लग रहा था कि इसका मतलब मनी लॉन्ड्रिंग भी हो सकती है, करोड़ों रुपए का।
हम्म, मनी लॉन्ड्रिंग भी हो रही है जी।
हाँ जी।
अब इसमें सुभाष जी, जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बन रहा है मेरा कि जो एक पैन नंबर से अगर हजारों की संख्या में जो अकाउंट खोले गए, तो कहीं यह कंपनी ने खुद ही तो नहीं किया ताकि उनके जो सब्सक्राइबर बेस हैं वो बड़े और ज्यादा नजर आए, जिसकी वजह से वो मार्केट से वैल्यूएशन ले पाए?
और हम्म, देखो ऐसा है, अभी तो केवाईसी और इसमें जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस में भी ट्रांजैक्शंस हुई हैं, है नहीं? और जो केवाईसी वगैरह में तो देखी गई है डेफिशिएंसीज, है नहीं? लेकिन जो आप बात कह रहे हैं कि इंटेंशनल है या अनइंटेंशनल है, ये पॉइंट्स अभी वेरीफाई होंगे, है नहीं? ईडी को आरबीआई ने ईडी को इन्वेस्ट दे दिया है कि भाई ये आप वेरीफाई करें, और गवर्नमेंट एजेंसीज को इसके लिए दिया है। अब यदि जो आप पॉइंट कह रहे हैं कि ये कोई मनी लॉन्ड्रिंग के उद्देश्य से किया गया है, नहीं किया गया, ये हो सकता है मनी लॉन्ड्रिंग हो, हो सकता है नहीं हो, हो सकता है सिस्टम में डेफिशिएंसी हो। और जैसे केवाईसी अ, बिज़नेस बढ़ाने के हिसाब से, वैल्यूएशन बढ़ाने के हिसाब से, नंबर ऑफ अकाउंट ज़्यादा खोलने के हिसाब से अ, रेगुलेटरी अ, चीज़ों को मिस किया हो, ये भी हो सकता है।
हम्म, ये भी हो सकता
और बहुत सारी ऐप जो फिनटेक्स है, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को, फाइनेंस मिनिस्टर को, आरबीआई को लिखा है कि आरबीआई इस तरह के अ, स्ट्रॉन्ग स्टेप्स उठाएगी, क्योंकि करोड़ों लोग डिपॉजिटर्स भी हैं, करोड़ों लोगों ने अ, वैलेट ले रखा है, करोड़ों लोग ट्रांज़ैक्शंस करते हैं, उनमें पैनिक आ जाएगा। वह ये और ये एक सिस्टम के अंदर कॉन्फिडेंस अ, खत्म होगा जो स्टार्टअप्स हैं कि भई आरबीआई इस तरह से कर देगी, तो और कोई तरीका है बंद करने की बजाय कुछ पेनलाइज़ कर दे, कुछ इस तरह से कि ये या ये स्टेप सही है, इसको टोटल 29 फरवरी के बाद बंद कर दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, उनके भी स्टेप उठ रहे हैं, जो और स्टार्टअप्स हैं, फिनटेक्स कंपनीज़ हैं, उन्होंने भी कंप्लेंट की है आरबीआई में और फाइनेंस मिनिस्टर को और प्राइम मिनिस्टर को, ऐसे बातें भी चल रही है।
जी। चल रही। अ, सुभाष जी, वैसे मतलब जैसे हम सब जानते हैं कि भाई नोटबंदी के बाद जो सबसे बड़ा मुझे लगता है किसी को अगर फायदा हुआ था तो उनमें से ये paytm कंपनी एक थी।
देखिए, डिपॉज़िट सभी बैंकों में बढ़े थे, ठीक है ना?
जी।
लेकिन यहाँ पे इतनी अ, रेगुलेटरी इतना कंप्लायंस इतनी नहीं थी, तो जो लोग जिनके पास प्रॉपर पेपर नहीं थे या कोई जो लोग अ, 100 अकाउंट खुलवाने हैं, 10 अकाउंट खुलवाने हैं एक ही पैन नंबर से, यहाँ खुले हैं, तो इससे तो लगता है कि उन लोगों के लिए अ, यहाँ अकाउंट खोलना आसान था, बहुत पैसा इन्होंने जमा कराया है क्योंकि ट्रांज़ैक्शन तो इनकी काफ़ी हुई है, नंबर ऑफ ट्रांज़ैक्शंस काफ़ी हुई है।
काफी है। सुभाष जी, क्या जी, सु-, सुभाष जी, जो बात चल रही है कि कोई दूसरी बैंक, अ, इसमें इसको टेक ओवर कर सकती है या इसमें इन्वेस्ट कर सकती है, उसके विषय में आपको क्या लगता है कि उससे क्या फर्क पड़ेगा paytm को और यूजर्स को?
दिसंबर के अंदर एक हाँ। देखिए, आरबीआई ने इनको मना किया है कि आप ये ट्रांसफर नहीं कर सकते अकाउंट्स, है ना? जैसे क्या होता है कि मान लो न न 5 करोड़ अकाउंट है, लमसम ट्रांसफर कर दिया, ऐसा नहीं कर सकते, आरबीआई ने मना किया है।
ओके, जी। जी।
नहीं तो उनके लिए वहाँ पे अ, पेमेंट ले लेते और ये आसान हो जाता।
ठीक है। जी।
अ, सिर्फ इतना ही है कि भी आप अपना अकाउंट यहाँ बंद कराएँ और वहाँ खोल लें और ये फैसिलिटेट कर दें, है ना?
हम्म।
In the interest of the consumer कि भई अ, वो कहीं वो दूसरी जगह जा रहा है तो फटाफट फैसिलिटेट कर दें, अ, फंड ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन ये पूरा account as it is transfer नहीं कर सकते। वहाँ नई केवाईसी होगी, वहाँ नया अकाउंट खुलेगा, यहाँ बंद करेंगे और इनका फंड जो है वो ट्रांसफर कर सकते हैं। ये प्रोसेस तो हो सकता है।
जैसे ज, जी, जैसे चल रहा था कि, कि भाई यस बैंक या एचडीएफसी या आईसीआईसीआई, इन तीनों बैंक में से कोई एक बैंक या तीनों बैंक इसमें इंटरेस्ट अपना शो कर रहे हैं paytm में।
ना, रूमर्स तो ये थी कि भाई Jio financial services can take it over, है ना?
जी, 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 जियो का भी, जी
लेकिन वो सब अब जब वो आरबीआई अभी इस चीज़ को मॉनिटर कर रही है तो वो नहीं पॉसिबल होगा कोई भी इसको करना।
करना।
और कंपनी सोर्सेज़ तो कंपनी सोर्सेज़ तो अभी सब चीज़ तरह की मैं बोला कि हम किसी से बातचीत नहीं कर रहे इस तरह की लैंग्वेज में, और उन्होंने तो डिनाई किया है।
सुभाष जी, जैसे ऐसी
हाँ जी।
जी, डिनाई किया। सुभाष जी, जो इसके paytm में जो शेयर होल्डर्स थे, जिन्होंने इन्वेस्ट कर रखा था, जो फंड मैनेजर्स थे, तो क्या आपको लगता है कि वो ट्रैप हो चुके हैं और वो क्या करेंगे, या मतलब जो निवेशक है, इन्वेस्टर है, उसको क्या करना चाहिए? क्या उसको भी इसमें इन शेयर्स में बने रहना चाहिए या एग्जिट ले लेना चाहिए?
देखिए, ऐसा है नविंदर जी, शेयर तीन चालीस बयालीस परसेंट टूट गया था, तीन सौ पचानवे रुपये पचास पैसे तक ये लोवेस्ट में आ गया था।
गया।
आज थोड़ा सा वापस हुआ है, कल भी थोड़ा वापस हुआ था, क्योंकि ये फाइनेंस मिनिस्टर से मिले थे 6 फरवरी को, तो लोगों को लगा कि शायद इसका रेजोल्यूशन निकल जाए, तो क्योंकि लोगों ने ये महसूस किया था कि इतना बड़ा सेटअप है, इतना बड़ा बैंक है, इतना बड़ी इतनी ट्रांजैक्शंस हैं, करोड़ों लोग स्टेक पर है, तो इतना सीरियस स्टेप नहीं उठाएं, कोई पेनल्टी लग जाए या कुछ टाइम मिल जाए जिसमें ये कंप्लायंस करके और दोबारा से ऑडिट करा के आरबीआई को सेटिस्फाई कर दे कि भी now I am compliant और in future I will remain compliant.
जी। जी। हम्म।
लेकिन आरबीआई बहुत सख्ती से, इन्होंने रिक्वेस्ट भी की हुई है कि डेट हमें एक्सटेंड कर दो, तो अभी आरबीआई इस बारे में कुछ नहीं कहा है, डेट एक्सटेंशन के बारे में भी। और फाइनेंस मिनिस्टर ने भी कहा है इससे रेगुलेटरी इश्यू, सीतारमन जी ने 10 मिनट की मीटिंग दी थी, फाइनेंशियल सर्विस मिनिस्ट्री के आदमी भी साथ थे, किसी ने भी इनको ऐसा कोई पॉजिटिव एश्योरेंस नहीं दिया कि इससे regulatory issue, you go to RBI, you talk to them, you resolve their issues, you resolve their flags and talk to them, we can not help you because it is a regulatory issue. तो उनको वहां से निराशा ही हाथ लगी है, है नहीं? फिर भी आ, बहुत तरफ से कंपनी भी कोशिश कर रही है और बहुत सारी फिनटेक कंपनीज भी, जैसे मैंने बताया कि वो भी कोशिश कर रही हैं कि इतना स्ट्रिक्ट एक्शन ना लिया जाए, कुछ मॉनेटरी पेनल्टी लगा लें और कुछ आगे के लिए चांस एक बार दे दिया जाए, है नहीं? तो लेकिन अब देखते हैं।
जी। तो, तो सुभाष सुभाष जी, जो इन्वेस्टर्स हैं उनको क्या करना चाहिए अगर जो भी अभी भी बने, वैसे तो बहुत सारे लोग एग्जिट ही हो गए होंगे जो छोटे प्लेयर्स हैं खास तौर से।
देखिए, वैसे तो आप इनकी दूसरी डिजिटल पेमेंट की सर्विसेज चलती रहेगी, है नहीं? इनके ये स्टॉक ब्रोकिंग में भी एंटर हुए थे, इंश्योरेंस ब्रोकिंग में भी एंटर हुए थे, इस तरह के काम इनके चलते रहेंगे। लेकिन क्या होता है कि एक कंपनी के ऊपर जब धब्बा पड़ जाता है ना, तो पब्लिक ट्रस्ट खत्म हो जाता है। तो इन्वेस्टर जो है उनके पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं, तो इसमें फिर वो जो एग्रेसिवनेस है, जो बिज़नेस बढ़ने का जो तरीका है, वो मुझे नहीं लगता कि बहुत बढ़िया रहेगा। यदि आरबीआई अपना एक्शन वापस ले लेती है या कुछ इस तरह का कर देती है, जब तो शेयर पिकअप कर जाएगा, नहीं तो मैं नहीं समझता कि यहाँ पे इसको शेयर में ग्रोथ मिलनी चाहिए।
ओके, अगर आरबीआई अपने रिस्ट्रिक्शंस को वापस लेती है तभी इस शेयर में ग्रोथ देखने को मिल सकती है, अन्यथा आ, नहीं।
हम्म।
जी
तो अन्यथा पेमेंट paytm पेमेंट बैंक जो है ना, ये तो इनको बंद करना पड़ेगा।
जी,
बाकी सर्विसेज इनकी चलती रहेगी, लेकिन उनमें भी अफेक्ट आ जाएगा।
धन्यवाद सुभाष जी, जो आपने नॉलेज दी है, शेयर किया है। मैं समझता हूँ जो हमारे निवेशक हैं, जो आपके कार्यक्रम को देखते हैं, तो उसी के हिसाब से अपनी राय भी बनाएंगे और बड़ा कहते हैं ना होशपूर्वक जो है पैसे को इन्वेस्ट करेंगे। जो आपकी कंपनी की टैगलाइन है, मुझे कई बार बड़ी अच्छी लगती है, एसएमसी की, money wise be wise, money wise be wise be wise.
Correct, money wise be wise, yes.
तो भैया आप पैसे को संभाल के रखें, क्योंकि पैसा कमाने में बहुत समय लग जाता है, लेकिन निकलता देखिए भी paytm का शेयर 40% जैसा बताया टूटा तो सारे पैसे खत्म हो जाते हैं। धन्यवाद सुभाष जी, अगले टॉपिक में हम फिर मिलेंगे।
धन्यवाद। धन्यवाद।